Hello everyone, welcome to Adda247 school. मैं राजेंद्र सांखला। इस सेशन में हम सर्वेश्वर दयाल सक्सेना द्वारा रचित Manviya Karuna की Divya Chamak एक संस्मरण लिखा गया है जो फादर कामिल बुल्के जी पर लिखा गया है, जो एक विदेशी विद्वान थे जो भारत में आकर भारत को ही कर्मभूमि बना लेते हैं। और यहाँ तक कि सक्सेना साहब ने यह भी कहा है, जब तक राम कथा रहेगी तब तक इस विदेशी विद्वान को याद किया जाएगा। तो अब हम इस सेशन में क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों, Manviya Karuna की Divya Chamak से संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। ठीक है, हाँ, इससे पहले हम लोगों ने कामिल साहब के ऊपर जो लिखा गया Manviya Karuna की Divya Chamak जो एक संस्मरण है, जो एक क्या है, संस्मरण है, उसे हमने बहुत अच्छे से पढ़ा। उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और इनका जीवन परिचय और इस संस्मरण का सारांश है वह भी हमने पढ़ा। अब यह सब हमें कहाँ प्राप्त होता है, तो यह है हमारी पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है क्षितिज भाग दो। क्या नाम भाई, क्षितिज भाग दो, जिसका अध्याय संख्या है बच्चों तेरह, जिसके लेखक का नाम है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, जिसके द्वारा यह Manviya Karuna की Divya Chamak एक संस्मरण है वह लिखा गया था। ठीक है, अब इससे संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। अब आपसे पूछ लिया जाए ये Manviya Karuna की Divya Chamak है, यह किस लेखक द्वारा रचित है, या ऐसे पूछ ले आपसे कि यह जो तस्वीर आपको दिखाई दे रही है इस ये कौन से लेखक है, इस इन लेखक का नाम क्या है, आपसे पूछ लिया जाए तो आप लोग क्या आंसर देंगे, तो आपका आंसर होगा सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। चाहे तो ऐसे पूछे कि Manviya Karuna की Divya Chamak के लेखक कौन है, या ये पूछे यह तस्वीर किस लेखक की है, क्योंकि चार लेखकों की तस्वीर दे करके एग्जाम में प्रश्न पूछा भी गया है, तो आपसे भी पूछा जा सकता है, ध्यान रखना। ठीक है, अब देखिए Manviya Karuna की Divya Chamak से संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उनमें सबसे पहला प्रश्न है आपके सामने उपस्थित हो रहा है कि फादर की उपस्थिति देवदार की छाया जैसी क्यों लगती थी। यानी कि जो देवदार का एक पेड़ होता है बहुत ही आकार में बहुत ही बड़ा होता है, तो उसकी जैसी छवि कैसे दिखाई देता है, कैसे लगती थी, क्यों लगती थी, तो बताइए जल्दी से क्या होगा इसका आंसर। एक बार सोचिए अच्छे से, दिमाग में उसका आंसर घुमाइए, उसके बाद मैं इसका आंसर तुम्हें बताता हूं। तो जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर, फटाफट बताना है सभी को क्या होगा इसका आंसर। देवदार की छाया, देवदार एक वृक्ष है जो बहुत ही चौड़ा, बहुत ही बड़ा, ऊंचा होता है, तो बताइए जल्दी से।
क्यों? क्योंकि वो किसी भी फ़ंक्शन में जाते थे, चाहे तो दुख का हो चाहे सुख का हो, तो वे एक पुरोहित की तरह, बड़े भाई की तरह वहां उपस्थित रहते थे। कि शॉर्ट में आंसर इसका बता रहा हूं। अब देखिए, फादर कामिल बुल्के जी का जीवन देवदार के वृक्ष जैसा विशाल था। इनका व्यक्तित्व भी कुछ ऐसा ही था। ये परिमल नामक संस्था के सम्मानित सदस्य थे और वे संस्था के सभी सदस्यों पर परिवार के मुखिया की तरह सभी पर प्रेम लुटाते थे। जिस प्रकार देवदार का वृक्ष सभी को छाया देकर शीतलता प्रदान करता है, ठीक उसी प्रकार फादर बुल्के भी अपने शरण में आए लोगों को आश्रय देते थे और सभी के घरों के उत्सवों और संस्कारों पर पुरोहितों की तरह उपस्थित रहते थे तथा दुख के समय सांत्वना के वचनों द्वारा उन्हें शीतलता प्रदान करते थे। यही कारण है कि उसकी उपस्थिति देवदार की छाया जैसी लगती थी। कहने का तात्पर्य क्या है, उनका जो शरीर था वो एक देवदार के वृक्ष जैसा दिखाई देता था। क्यों दिखाई देता था? क्योंकि वो जो साहित्यकार संस्था जिसका नाम परिमल था, जो निराला के काव्य संग्रह से प्रभावित होकर के लोगों ने, यानी कि युवा कवियों ने एक संस्था की स्थापना की थी, तो उसी संस्था में वो वयोवृद्ध और एक सम्मान व्यक्ति थे और वे एक परिवार के मुखिया की तरह सभी पर क्या करते थे, वो अपना हाथ अर्थात अपना प्रेम लुटाते, सभी को स्नेह करते थे। जिस प्रकार से देवदार का वृक्ष होता है वो छाया देकर के लोगों को शीतलता प्रदान करता है, उसी प्रकार फादर कामिल बुल्के जी भी कि किसी भी घर में कोई उत्सव या संस्कार हुआ करता था तो वहां पर एक पुरोहित की तरह या बड़े भाई की तरह वहां उपस्थित हुआ करते थे और दुख के समय दो वचन बोल करके वहां के लोगों को, दुखी लोगों को सांत्वना प्रदान करते थे। तो जिस प्रकार से हम कह सकते हैं कि देवदार का वृक्ष शीतलता प्रदान करता है, उसी प्रकार ये सभी लोगों पर अपना स्नेह रखते थे। ठीक है। नंबर दो, फादर बुल्के भारतीय संस्कृति की संस्कृति के एक अभिन्न अंग है, किस आधार पर ऐसा कहा गया है? यानी फादर कामिल बुल्के जी भारतीय संस्कृति के एक अभिन्न अंग माने जाते हैं। कैसे आप कह सकते हैं आप इस प्रकार से? तो एक बार सोचिए, फिर उसके बाद मैं इसका आंसर बता देता हूं आप लोगों को जल्दी से कि उन्होंने किस प्रकार से हिंदी में ग्रंथ लिखे, किस प्रकार से रामकथा उत्पत्ति और विकास लिखा, ठीक है, और वो हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखना चाहते, ऐसे सपन सौपन देख रहे थे। तो बताइए जल्दी से क्या होगा आपका आंसर। फादर कामिल बुल्के भारतीय संस्कृति के अभिन्न अंग रहे हैं क्योंकि उन्होंने भारत में रहकर अपने आप को पूरी तरह भारतीय बना लिया था, क्योंकि उनकी कर्म भूमि तो क्या थी, बेल्जियम, यूरोप थी, फिर भी उन्होंने अपने भारत में आकर के स्वयं को भारतीय बना लिया था और बेल्जियम से आकर भारत को अपनी कर्म भूमि बना लिया। यहां तक कि उन्होंने कोलकाता और इलाहाबाद में पढ़ाई की और एमए हिंदी, पीएचडी हिंदी विषय से किया।
देखो, यानी कि विदेश से आकर के जो व्यक्ति एमए हिंदी से करता है, बीए हिंदी से करता है, पीएचडी की उपाधि भी हिंदी से प्राप्त करता है, तो हिंदी का कितना गहरा वो एक अभिन्न अंग होगा यहाँ की संस्कृति का। वे यहाँ की संस्कृति में आकर मिल गए। उनका भारत व हिंदी दोनों से बहुत प्रेम था। वह हिंदी को राष्ट्रभाषा बनते देखना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने हर मंच पर अकाट्य तर्क देते थे। कैसे तर्क देते थे? अकाट्य तर्क देते थे और हिंदी की अपेक्षा करने वालों पर झुंझलाते थे। फादर बुल्के ने बाइबल और ब्लूबर्ड का हिंदी अनुवाद भी किया है। फादर भले ही विदेश से आए मगर भारत के अभिन्न अंग बनकर रह गए। कहने का तात्पर्य क्या है? कहने का तात्पर्य यहाँ ये है कि वो हिंदी को एक राष्ट्रभाषा के रूप में, किस रूप में? राष्ट्रभाषा के रूप में देखना चाहते थे। उसके लिए उन्होंने बहुत सारे अकाट्य, यानी कि जिनका कोई काट न हो, जिनका कोई तर्क न हो, यानी वो ऐसे तर्क देते थे कि उन्हें मानना ही पड़ता था उनकी बातें, और जो लोग हिंदी की उपेक्षा करते थे वे उन पर वो झुंझलाते रहते थे। ठीक है, नेक्स्ट नंबर थर्ड है, पाठ में आए उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए जिनसे फादर बुल्के का हिंदी प्रेम प्रकट होता है। यानी कि उन प्रसंगों का उल्लेख करना है आप लोगों को जिससे जिससे फादर कामिल बुल्के का हिंदी पर क्या होता है, हिंदी प्रेम प्रकट होता है। तो बताइए जल्दी से क्या होगा आंसर। देखो, हिंदी में हिंदी विषय से एमए किया, हिंदी विषय से ही बीए किया और हिंदी विषय से शोध उपाधि प्राप्त की। रामकथा उत्पत्ति और विकास पर शोध प्रबंध करके उपाधि पीएचडी की उपाधि प्राप्त की और हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखना चाहते थे। तो सोचो एक बार क्या हो सकता है इसका आंसर, जल्दी से फटाफट बताइए मुझे क्या हो सकता है इसका आंसर। फादर कामिल बुल्के जी का हिंदी भाषा के प्रति विशेष लगाव था, ये कैसे था वो देख लीजिए। भारत आकर उन्होंने कलकत्ता से हिंदी में बीए और इलाहाबाद से एमए किया, हिंदी विषय से ध्यान रखना। यानी कोलकाता से तो क्या किया, हिंदी में बीए और एमए भी हिंदी से किया इलाहाबाद से। कोलकाता से तो बीए और इलाहाबाद से एमए। प्रयाग विश्वविद्यालय में रामकथा उत्पत्ति और विकास पर हिंदी शोध प्रबंध लिखा और पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। यानी कि पीएचडी की उपाधि किस पर प्राप्त की, रामकथा उत्पत्ति और विकास। यहाँ तक कि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने भी यही कहा था क्या कि जब तक इस संसार में रामकथा पढ़ी जाएगी, जब तक रामकथा पढ़ी जाएगी तब तक रामकथा सुनाई जाएगी, तब तक इस, इस विदेशी विद्वान को याद किया जाएगा। ठीक है, वे रांची के सेंट जेवियर्स कॉलेज में हिंदी विभाग में विभाग अध्यक्ष रहे। देखो, सेंट रांची के सेंट जेवियर्स कॉलेज में वे हिंदी विभाग के क्या रहे, विभाग अध्यक्ष रहे, विभागा अध्यक्ष रहे। उन्होंने अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश भी तैयार किया। देख लो, यानी कि हिंदी के प्रति कितना लगाव था, कैसा लग, ऐसा तो किसी में ऐसे बहुत सारे लेखक हैं जिनका हिंदी का गहरा प्रेम था, लेकिन एक विदेशी विद्वान जिनका हिंदी में इतना गहरा लगाव था, उसके प्रति इतना प्रेम करते थे, तो उन्होंने अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश, हिंदी विभाग के विभागाध्यक्ष रहे रांची के सेंट जेवियर्स कॉलेज में, और रामकथा उत्पत्ति और विकास पर उन्होंने हिंदी शोध प्रबंध लिखा और पीएचडी की प्राप्त की और हिंदी में बीए किया और एमए भी हिंदी से ही किया। उन्होंने ब्लू बर्ड का हिंदी अनुवाद नील पंछी के नाम से तथा बाइबल का हिंदी अनुवाद भी किया। देखो, ब्लू बर्ड का एक मातरलिंग का एक यह नाटक था, किसका, मातरलिंग का, ठीक है, हाँ, एक कवि थे, तो उनका ब्लू बर्ड नाम से एक उन्होंने एक रचना लिखी थी, उसका अनुवाद फादर कामिल बुल्के जी ने हिंदी में नील पंछी के नाम से अनुवाद किया और बाइबल का भी उन्होंने क्या किया, हिंदी अनुवाद किया। हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में प्रतिष्ठित करने के लिए उन्होंने अनेक प्रयास किए तथा लोगों को हिंदी भाषा के महत्व को समझने के लिए, समझाने के लिए विभिन्न प्रकार के अकाट्य तर्क भी दिए। यानी कि वे सपना देखते थे हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा बनाने के रूप में, और मंच जब भी कोई उसे मंच मिलता कामिल साहब को तो बहुत सारे तर्क देते थे एक काटे जिनका कोई काट नहीं होता था, और वो ऐसे सपने देते कब मैं हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखूं। हिंदी की अपेक्षा उपेक्षा, हिंदी की उपेक्षा करने वालों पर उन्हें दुख होता था और वे उन पर उन पर क्या करते, झुंझलाते। यानी कि जो भी हिंदी का, चाहे हिंदू हो चाहे विदेशी हो, जो भी हिंदी की उपेक्षा करता था उस पर उन्होंने बहुत दुख होता था और वे झुंझलाते भी बहुत ही अत्यधिक थे उनके ऊपर। ठीक है, तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वे हिंदी के बहुत ही अत्यधिक क्या थे, गहरे प्रेम करते थे। किससे, हिंदी विषय से। देखो भी, जो इंसान जिनका जन्म बेल्जियम के, बेल्जियम यूरोप के रेम्स चैपल में जन्म हुआ हो और वह इंसान भारत में आकर के भारत को कर्मभूमि बना ले और हिंदी विषय से एमए बीए पढ़ाई भी करके कॉलेजों में पढ़ाया, खुद भी अध्ययन किया, यहाँ तक पीएचडी भी प्राप्त की और हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में भी देखना चाहा, बहुत सारे तर्क भी दिए हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए। तो ऐसा हिंदी, ऐसा हिंदी के प्रति प्रेम तो किसी विदेशी विद्वान का हो, शायद पहला विद्वान ऐसा हो सकता है। नंबर फोर, इस पाठ के आधार पर, पाठ का नाम क्या है, Manviya Karuna की Divya Chamak. फादर कामिल बुल्के की जो छवि उभरती है उसे अपने शब्दों में लिखिए। यानी फादर साहब की, यानी कामिल बुल्के साहब की इस संस्मरण में जो छवि उभरती है उसको लिखना है।
कैसा रंग था? गोरा, देवदार के वृक्ष की तरह दिखाई देते थे। और कहते हैं ना कि ऐसा गमछा, ऐसा चोला पहनते थे जिससे ऐसे लगते थे कोई पादरी जैसे नहीं, सन्यासी जैसे लगते थे। और वो पारंपरिक रूप से सन्यासी नहीं लगते थे, वे सच्चे अर्थों में वो सन्यासी ही थे। ठीक है, हाँ, तो बताइए जल्दी से क्या हो सकता है इसका आंसर, फिर मैं इसका आंसर बता देता हूँ आप लोगों को। क्या हो सकता है बताइए जल्दी, सोचो एक बार क्या हो सकता है। देख लीजिएगा। इस पाठ के आधार पर फादर कामिल बुल्के की छवि एक आत्मीय सन्यासी की उभरती है। कैसी? आत्मीय सन्यासी की उभरती है। वे हर किसी के प्रति सद्भावना रखते थे, उनमें स्नेह और वात्सल्य की प्रतिमूर्ति झलकती थी, यानी कि सभी से प्रेम करते थे, बच्चों से भी, बड़ों से भी और बराबर से भी वो प्रेम करते थे। वे भारत और हिंदी के अनन्य प्रेमी थे तथा हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखते थे। उनका रंग गोरा तथा चेहरे पर सफेद झलक की दाढ़ी थी। वे अनेक प्रतिभाओं के धनी पुरुष थे। यानी कहने का तात्पर्य क्या है, गोरा रंग था, सफेद पर सफेदी चमकती थी, दाढ़ी से ऐसा लगता था गोरा रंग था, गोरे रंग पे जैसे कि सफेद दाढ़ी आती है ना तो ऐसा लगता सफेदी झलक रही हो, सफेद यानी कि जो निर्मल का, स्वच्छ का प्रतीक है। तो क्या क्या गुण थे उनमें, क्योंकि वो हिंदी के प्रति मतलब इनकी छवि थी, उन छवि में हिंदी का रूप ही हम इसमें कारण डाल सकते हैं कि हिंदी के प्रति बहुत ही अत्यधिक प्रेम था। दोनों का आंसर सेम भी हो सकता है। और छवि आपको पता ही है, गोरा रंग देवदार के वृक्ष की तरह, चौड़े गहरे लंबे भी, और कहते हैं ना कि उसकी छाया की तरह सभी पर लोगों पर क्या रखते थे, सद्भावना भी रखते थे, प्रेम भी करते थे। नेक्स्ट है, लेखक ने फादर बुल्के को Manviya Karuna की दिव्य चमक क्यों कहा? क्यों कहा लेखक ने फादर कामिल को Manviya Karuna की दिव्य चमक? तो सोचो एक बार क्या हो सकता है। सेम लगभग सभी का आंसर समान, बस दो चार चीजें अलग लिखनी है। अब इसमें इससे पहले वाले में फोर्थ में और थर्ड का और फोर का फाइव का लगभग लगभग समान सा आंसर है। तो बताइए Manviya Karuna की दिव्य चमक क्यों कहा लेखक ने फादर कामिल बुल्के जी को, क्यों कहा? सोचो एक बार, उसके बाद बताइए इसका आंसर क्या होगा। लेखक ने फादर बुल्के को Manviya Karuna की दिव्य चमक इसलिए कहा क्योंकि उनके मन में सभी के लिए प्रेम भरा था। क्या भरा था? प्रेम भरा था, जो कि उनके चेहरे पर स्पष्ट दिखाई देता था, जो कि उनके चेहरे पर स्पष्ट रूप से दिखाई देता था। दुख की घड़ी में वे सांत्वना के दो बोल दो बोल द्वारा मनुष्य को धीरज बंधा देते थे, यानी कि जब दुख की बात होती तो दो वचन बोल करके उन्हें सांत्वना बंधा देते थे। और प्रेम तो वो करते थे, उनके उनके चेहरे पे ही वह प्रतिमूर्ति झलकती थी कि किस प्रकार से लोगों को खुश रखना है। स्वयं लेखक की पत्नी पुत्र की मृत्यु पर फादर बुल्के ने उन्हें सांत्वना दी थी और उनके पुत्र के मुंह में पहला अन्न भी बुल्के जी ने ही डाला था। यानी कि जब लेखक को पुत्र हुआ था तो उनके मुख में, उनको उस पुत्र के मुख में पहला अन्न का दाना भी किसने डाला था? बुल्के जी ने डाला, और उनकी मृत्यु पर भी वो लेखक को सांत्वना दी थी। किसी भी मनुष्य का दुख उनसे देखा नहीं जाता था। उनके कष्ट दूर करने के लिए यथाशक्ति, यानी जब तक उनमें शक्ति है यथाशक्ति प्रयास करते। देखो ऐसा इंसान कहीं मिलेगा आप लोग, वो भी विदेशी आकर के भारतीयों की सहायता करे, ऐसा इंसान कहीं पर भी नहीं मिलेगा आप लोगों को। कारण क्या है इसका? देखो ये तो बात अलग है कि इनका आंसर ऐसा है, लेकिन जब ऐसा विदेशी जो यूरोप से आकर के हमारे भारत देश को कार्य कर्म भूमि बना करके और हिंदी के प्रति इतना गहरा, इतना अगाढ़ प्रेम, जिसके बारे में कुछ शब्द भी कहे तो कम है, ठीक है, हाँ ध्यान रखना। नेक्स्ट है, फादर बुल्के ने सन्यासी की परंपरागत छवि से अलग एक नई छवि प्रस्तुत की है, कैसे? यानी कि फादर बुल्के ने सन्यासी की परंपरा, यानी सन्यासी जो लोग होते हैं उस परंपरागत छवि से अलग एक छवि प्रस्तुत की है, कैसे प्रस्तुत की है वो बताना है आप लोगों को। एक छवि अलग से नई प्रस्तुत की है, किस प्रकार, जिस प्रकार सन्यास होते हैं उससे अलग कैसी छवि है इनकी, बताइए जल्दी से, क्या हो सकता है इसका आंसर। फादर कामिल बुल्के सच्चे अर्थों में एक सन्यासी थे। वे चोगा पहनते थे तथा उनमें सभी मानवीय गुणों का समावेश था और उनका पालन भी करते थे, लेकिन जीवन के परंपरागत गुणों से अलग भी उनकी भूमिका रही है। जैसे उन्होंने संन्यास ग्रहण करने के बाद भी अपना अध्ययन जारी रखा और कॉलेजों में पढ़ाते भी रहे तथा अनेक सामाजिक कार्यक्रमों में भाग भी भाग कार्यक्रम भाग लेते रहते थे। इसलिए फादर कामिल बुल्के की छवि परंपरा का सन्यासियों से क्या थी, अलग थी। देखो इन्होंने जब संन्यास ग्रहण किया तो इन्होंने कहा, जब धर्मगुरु के पास गए संन्यास ग्रहण, इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष की पढ़ाई को छोड़ गए, धर्मगुरु के पास गए संन्यास ग्रहण करने, तो उन्होंने कहा कि मैं संन्यास ग्रहण करना चाहता हूँ, लेकिन उसके लिए पहले मैं एक बात बता दूँ, शर्त बता रखना चाह रहा हूँ, क्या कि मैं संन्यास ग्रहण करने के बाद में भारत में रहना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा कि ठीक है। उसके बाद सोचो आप लोग, उसके बाद उन्होंने अपना अध्ययन भी जारी किया, जारी रखा और कॉलेजों में भी पढ़ाते रहे। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये परंपरागत सन्यासियों की छवि से क्या है, इनकी अलग छवि दिखाई देती है।
आज से स्पष्ट करना है। नम आंखों की, नम आंखों को गिनना स्याही फैलाना है, यानी कि ऐसा इसका आशय स्पष्ट करना है कि जब आ, फादर कामिल बुल्के जी का निधन हुआ था तो उस समय लेखक ने यह बात कही थी, तो क्यों कही थी, इसका कारण बताना है आप लोगों को। तो क्या हो सकता है इसका आंसर, ऐसा क्यों कहा? क्योंकि लेखक ने कहा था, आपको याद है कि बुल्के जी ने ऐसा कभी सोचा भी नहीं होगा कि मेरे मरने पर भारत में कोई रोएगा, लेकिन इतने लोग हो गए थे जिनकी आंखें, जिनको आंखों को देखें तो ऐसा लगता है जैसे नम आंखों को गिनना स्याही फैलाना है, नम आंखों को गिनना स्याही फैलाना है। ठीक है, देख लीजिए आंसर क्या होगा। फादर कामिल बुल्के की मृत्यु पर लोगों की भीड़ लग गई तथा उन नम आंखों को गिनना स्याही फैलाने जैसा था। अर्थात फादर कामिल बुल्के की मौत पर रोने वाले बहुत थे, उन्होंने ऐसा कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी मौत पर कोई रोने वाला होगा या नहीं, लेकिन उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी मौत पर कोई रोने वाला होगा या नहीं, लेकिन इतने लोग होंगे ऐसा नहीं सोचा होगा। ठीक है, लेकिन इतने लोग, उनका कि ठीक है दो चार लोग रो लेंगे मेरी मृत्यु पर, लेकिन ऐसा नहीं सोचा होगा कि इतने सारे लोगों की भीड़ उमड़ पड़ेगी। यानी कि फादर ने तो यहाँ तक भी कहा है कि फादर कामिल बुल्के जमीन में जा रहे हैं, ऐसे रत्न इस जन्मभूमि पर उत्पन्न होते रहे, उत्पन्न होते रहे। ठीक है, तो ध्यान रखना, वो उनकी आंखों को गिनना, रोने वालों की आंखों को गिनना स्याही फैलाना जैसा था। फादर को याद करना एक उदास शांत संगीत को सुनने जैसा था। यानी लेखक ने उनकी यादों को संस्मरण के रूप में लिख दिया। किस रूप में लिख दिया? संस्मरण के रूप में। और संस्मरण कैसे लिखा जाता है? स्मृतियों को याद करके, स्मृतियों को याद करके। ठीक, और स्मृतियां याद रही तो आप संस्मरण लिख सकते हैं। संस्मरण कब लिख सकते हैं कोई? जब कोई व्यक्ति को अत्यधिक, बहुत ही अधिक गहरे गहरे ढंग से, यानी कि भयंकर रूप से, यानी कि उनके अंतरंग के बारे में वो जानता हो, तो मतलब गहरी बातों को भी जानता हो, उसे अंतरंग कहा जाता है। जो जैसे कहते हैं ना कि मेरी बात, जैसे कि मान लो मैं किसी को नहीं बताऊं और फिर मेरे दोस्त को, वो कहते हैं दोस्त एक अच्छा मित्र होता है हमेशा, अच्छा मित्र हो कोई भी दोस्त तो वो ध्यान रखना वो हमेशा आपका भला ही सोचेगा, कभी बुरा कभी सोचने की कोशिश भी नहीं करता। अच्छा बहुत कम मिलता है वैसे। वही बात है यहाँ लेखक ने कहा जैसे ही मैं आज फादर को याद करता हूँ, उनकी स्मृति को याद करता हूँ, तो मेरी आंखें जैसे एक कोई शांत संगीत सुनते हैं ना, उदास शांत संगीत सुनते हैं तो हम दुख में विलीन हो जाते हैं, गम में डूब जाते हैं, तो ऐसा ही मुझे आज भी ऐसा महसूस होता है।
जिस प्रकार शांत संगीत सुनने पर हमारा मन उदास हो जाता है या दुख में विलीन हो जाता है, ठीक उसी प्रकार फादर कामिल बुल्के को याद करने पर मन एकदम अशांत व निराश हो जाता है, एकदम बिल्कुल ही दुख में विलीन हो जाते हैं। जिस प्रकार से कोई शांत संगीत सुनने से हमें दुख होता है या दुख में विलीन हो जाते हैं, तो उसी प्रकार इन्होंने ऐसा कहा है कि ऐसा आज भी है। यदि अब तो उनकी मृत्यु हो चुकी है, तो आज भी यदि कोई लोग उन्हें अच्छे से जानते हैं, लेकिन ये तो लेखक के बारे में कहा है, लेकिन लोग जो भी आज जैसे हमने पढ़ लिया, जब हमने पढ़ा तो आप सोचो, आप भूल सकते हैं क्या, जो व्यक्ति विदेश में जन्म लेकर के भारत में आकर के हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखे, और सबसे बड़ी बात, जो हिंदू हो या कोई भी हो, कोई भी किसी भी धर्म का हो या कोई विदेशी हो, यदि वह हिंदी के बारे में उपेक्षा भी करता है तो ऐसा विदेशी इंसान जो उस पर झुंझलाए, जो दुख प्रकट करे, तो ऐसा इंसान कहीं मिलेगा आप लोगों को? कहीं नहीं मिलेगा। और फिर देखो, विदेशी आकर यानी कि बीए में हिंदी करना, हिंदी से बीए करना, एमए करना, पीएचडी की उपाधि प्राप्त करना बहुत ही बड़ी बात है। अब देखिए, आपके पाठ्य पुस्तक में दिया है, भाषा अध्ययन के नाम से दिया हुआ है, तो ठीक है, उसमें आ, हम बात करें तो क्या दिया हुआ है, जिसे हम कह सकते हैं व्याकरण का भाग कह सकते हैं, ये यहाँ दिया हुआ है जो व्याकरण का पाठ कह सकते हैं हम लोग कह सकते हैं, लेकिन भाषा अध्ययन के नाम से आपको ये ध्यान रखना है। निम्नलिखित वाक्यों में समुच्चय बोधक छांट कर लिखना है। समुच्चय क्या होता है? ऐसे योजक, ऐसे योजक या अव्यय जो जो दो शब्दों या दो वाक्यों को जोड़ते हैं, दो वाक्यों को जोड़ते हैं, ऐसे योजक समुच्चय बोधक समुच्चय बोधक अव्यय के अंतर्गत आते हैं। जैसे हम बात करें और, तथा, एवं, अथवा, या, लेकिन, किंतु, परंतु, की इत्यादि। मतलब कहने का, ये मैंने वैसे लिख दिया आपको समझाने के लिए, वैसे इतना ही ध्यान रखना, ऐसे योजक जो दो शब्दों दो वाक्यों को जोड़ते, जैसे और, तथा, एवं, अथवा, या, लेकिन, किंतु, परंतु, ये योजक जब किसी वाक्य में प्राप्त होते हैं तो वो क्या होते हैं, समुच्चय बोधक होते हैं, यानी दो वाक्यों को जोड़ने वाले।
यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि संयुक्त वाक्य होता है ना, वाक्य रचना के आधार पर तीन प्रकार का होता है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। तो संयुक्त वाक्य में ये योजक आते हैं, तो इन योजकों से जो भी आ जाते हैं उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहा जाता है। अव्यय क्या होता है, जिसे मैंने योजक कहा, अव्यय भी कहा है, तो वे योजक, वे अव्यय जो लिंग वचन कारक काल आदा, लिंग वचन कारक काल आदि के आधार पर, किसके आधार पर, लिंग वचन कारक काल आदि के द्वारा परिवर्तित नहीं होते हैं, उन्हें अव्यय कहा जाता है। ठीक है, तो आप लोगों को बताना है, कुछ वाक्य दिए हुए हैं, जैसे तब भी जब वह इलाहाबाद में था और तब भी जब वह दिल्ली आते थे। तो यहाँ पर योजक बताना है आप लोगों को, यानी तब भी जब वह इलाहाबाद में थे और तब भी जब वह दिल्ली आते थे। तो इसमें बताना है आप लोगों को योजक कौन सा है। तो देख लो इसमें कौन सा है, और आ रहा है, यानी कि दो वाक्यों को जोड़ने वाले योजक। वैसे दो शब्दों को भी कह सकते हैं हम, कहते ही हैं, कह नहीं सकते, कहते भी हैं, यानी कि दो शब्दों या दो वाक्यों को जोड़ने वाले योजक या अव्यय होते हैं, वो समुच्चय बोधक के अंतर्गत आते हैं। तो आपको बस इतना ही ध्यान रखना कौन कौन से, ऐसे मैं लिख देता हूँ, और, तथा, एवं, अथवा, या, लेकिन, किंतु, परंतु, की, तो, इसलिए आदि। ठीक है, हाँ, लेकिन दो वाक्यों को जोड़ने वाले होने चाहिए, बीच में और और भी आ सकता है, ऐसे नहीं है कि यही फिक्स है। ठीक है, अब देखिए, माँ ने बचपन में ही घोषित कर दिया था कि, ये वाक्य जोड़ रहा है इन दोनों को, लड़का हाथ से गया। दो वाक्य मैंने बता दिए हैं आपको समझाने के लिए, आगे वाले वाक्य आएंगे उनको तुम्हें बताना है। ठीक है, तो तब भी जब वह इलाहाबाद में थे और तब भी जब वह दिल्ली आते थे, माँ ने बचपन में ही घोषित कर दिया था कि लड़का हाथ से गया। ठीक है, तो यहां तो और है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, और यहां का तो आंसर क्या हो जाएगा, और, और यहां का आंसर क्या हो जाएगा, कि। ठीक है, अब आप बताओ जल्दी से, वे रिश्ते बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे, तो बताओ जल्दी से इसमें कौन सा योजक है समुच्चय बोधक, जल्दी से बताओ। वे रिश्ते बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे, यानी दो वाक्यों को ऐसा कौन सा योजक है जो जोड़ रहा है, ऐसा कौन सा अव्यय है जो जोड़ रहा है, बताइए फटाफट क्या होगा आप लोगों का आंसर।
आ गया होगा आंसर अब तक तो। तो क्या है यहाँ पर? तो जोड़ रहा है, क्या हो जाएगा आंसर? तो। ठीक है, आ रहा है समझ में? अब बताइए, उनके मुख से सांत्वना के, उनके मुख से सांत्वना के जादू भरे दो शब्द सुनना एक ऐसी रोशनी से भर देता था जो किसी गहरी तपस्या से जन्मती थी। बताइए जल्दी से, उनके मुख से सांत्वना के जादू भरे दो शब्द सुनना एक ऐसी रोशनी से भर देता था जो किसी गहरी तपस्या से जन्मती थी, जन्मती है सॉरी। तो बताइए इसमें ऐसा कौन सा योजक है जो दो वाक्यों को जोड़ रहा है? यानी संयुक्त वाक्य होता है ना, उसमें जितने भी योजक जुड़ते हैं वो सारे के सारे समुच्चय बोधक में माने जाते हैं। तो बताइए जल्दी से क्या हो सकता है इसका आंसर? आ गया होगा अब तक तो। देखो एक वाक्य तो यहाँ तक है, उनके मुख से सांत्वना के जादू भरे दो शब्द सुनना ऐसी एक ऐसी रोशनी से भर देता था जो किसी गहरी तपस्या जन्मती। तो आंसर क्या हो जाएगा? जो। ये व्याकरण का पार्ट है, ध्यान रखना। देखो जो अविकारी शब्द होता है ना, अविकारी, जिसे अव्यय भी कहा जाता है, जिसे क्या कहा जाता है? अव्यय। ठीक है, यह मुख्य रूप से चार प्रकार का होता है। कौन कौन सा? नंबर एक क्रिया विशेषण अव्यय, या नंबर दो होता है बच्चों समुच्चय बोधक, और नंबर तीन होता है विस्मयादि बोधक, और एक होता है परिमाण बोधक जो इसके अंतर्गत आता है। ठीक है, तो ये हमें ध्यान में रखना है। तो इसमें बताइए जो हो गया, तो इसमें एक अव्यय का, अव्ययकारी का कौन सा पार्ट दिया है? समुच्चय बोधक अव्यय दिया है। तो बताइए जल्दी से, नेक्स्ट पर्सन आ गया है। पिता जो भाइयों के लिए बहुत लगाव मन में नहीं था, लेकिन वो स्मृति में अक्सर डूब जाते थे। यानी कि पिता और भाइयों के लिए बहुत लगाव मन में नहीं था, लेकिन वो स्मृति में अक्सर डूब जाते थे। तो ध्यान रखना, बताओ जल्दी से क्या होगा आंसर, जल्दी से बताइए क्या होगा आंसर। पिता, देखो माँ, लेखक ने बताया था कि माँ की चिट्ठियां तो आती थी और उसके दोस्त की भी, अभिनय मित्र की भी आती थी, लेकिन कभी माँ, पिता और भाई को उनकी या, उनको याद नहीं आती थी, ज़्यादा माँ की याद आती थी क्योंकि माँ की चिट्ठियां उसके पास आया करती थी। माँ ने कहा था कि अब यह पुत्र है, जो बेटा है, यह हाथों से निकल चुका है। तो बताइए जल्दी से क्या होगा आंसर। पिता और भाइयों के लिए बहुत लगाव था, मन में, मन में नहीं था, लेकिन देखो आ गया ना, तो ये हो गया है आपका आंसर। तो समझ में आ गया होगा समुच्चय बोधक क्या होता है, जो दो शब्दों या दो वाक्यों को जोड़ने वाले अव्यय होते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें कौन से अव्यय लेना है जो दो वाक्यों को जोड़ते हैं, वही क्या होते हैं समुच्चय बोधक अव्यय, अव्यय या अविकारी शब्द कहलाते हैं। ठीक है, आ गया समझ में। तो ये थे हमारे Manviya Karuna की दिव्य चमक से संबंधित अभ्यास प्रश्न। उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। तो इस सेशन में बढ़ने के लिए सभी को धन्यवाद। उससे पहले एक बात बताना चाहूँगा दोस्तों, आप लोगों के लिए हम लोग मेहनत कर रहे हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के यह सब आप लोग देख सकते हैं। धन्यवाद, thank you so much.